आईटीसी कल हमने एक्सक्लूसिव खबर दी थी और देखिए वीक बाजार में भी स्टॉक ने होल्ड आउट करा, पर यहाँ से मैनेजमेंट की तरफ से कुछ क्लैरिफिकेशंस आए हैं। वो कह रहे हैं कि जब भी कुछ भी डेवलपमेंट होगा हम बाजार को बताएँगे। तो ना उन्होंने एक्नॉलेज करा है ना डिनाई करा है, बट स्मार्टली कहा है कि जब भी कुछ होगा बाजार को बताएँगे। कैसे समझे मैनेजमेंट के कमेंट्स को?
इसमें कुछ नया नहीं कहा है, नया कुछ नहीं कहा है। और कल हमारी स्टोरी में हमने मैनेजमेंट का यही क्लेरिफिकेशन ले, लेकर भी चलते। खाली ये है कि ऑफिशियली मैनेजमेंट ने एक्सचेंजेस पर भी ये क्लेरिफिकेशन दिया है कि फिलहाल इसका ऐसा कोई डेवलपमेंट नहीं है, जब भी होगा तो वो इन्फॉर्म करेंगे। और वो जाहिर सी बात है, हर मैनेजमेंट यही रिएक्शन देगा, क्योंकि अल्टीमेटली देखिए हर कंपनी को सबसे पहले इन्फॉर्म एक्सचेंजेस को ही करना होता है। हमें इस बारे में कोई गलतफहमी नहीं कि सबसे पहले वो हमें बताएँगे या किसी और जर्नलिस्ट को या मीडिया हाउस को बताएँगे कि देखिए हम डीमर्जर करने जा रहे हैं। हाँ, नेचुरली जब भी जब भी कुछ भी बात आगे बढ़ेगी, ऑफिशियली होगी, वो सबसे पहले एक्सचेंजेस को भी बताई जाती है। और हमने तो ऑलरेडी मैनेजमेंट को लिखकर पूछा भी था, मैनेजमेंट ने डिनाई किया। उन्होंने कहा भी कि हम वैल्यू क्रिएशन के लिए, शेयर होल्डर्स की वैल्यू क्रिएशन के लिए काम कर रहे हैं। वो हम मैनेज हमने सेंसिबल तरीके से, जिम्मेदारी के साथ मैनेजमेंट से रिएक्शन लेने के बाद ये स्टोरी डाली है। तो हम अब भी हमारी स्टोरी पर कायम है कि जी हाँ, इन्वेस्टमेंट, हमारे जो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग सोर्सेज हैं वो हमें बता रहे हैं कि आईटीसी के डीमर्जर पर काम चल रहा है, विचार चल रहा है। अब देखिए ये कोई ऐसा छोटा मोटा डीमर्जर तो है नहीं कि एक दिन में दो दिन में हो जाए। और इसीलिए मैंने कहा कि अगर होगा तो ये इस साल की सबसे बड़ी इवेंट होगी। ये तीन महीने में होगा, छह महीने में होगा, नौ महीने में होगा। बड़ी कंपनी है, निफ्टी की कंपनी, इतनी पुरानी कंपनी है, ये हफ्ते दो हफ्ते, महीने दो महीने के काम नहीं है, लंबे काम है। तो इसलिए ये लंबी प्रोसेस है, आप एक दो दिन में इस पर आप ये सोचिए भी मत। तो इसलिए पूरी तरह से जो हम, हम सोच रहे थे वही है, और उसमें कहीं कोई आईटीसी की तरफ से जो रिएक्शन आया उससे हमारी स्टोरी पर फर्क नहीं पड़ता। आ, सिंपल चीज है दीप, एक बात समझ लीजिए, आईटीसी 24 कैरेट गोल्ड है। अगर आपने गलती से पचपन हजार रुपए के दाम पर गोल्ड खरीद लिया, पचास हजार रुपए के दाम पर आपने गोल्ड खरीदा हो और आज पैंतालीस हजार रुपए का दाम है, क्या आप ऊपर नीचे हो जाते हैं? अगर आप ऊपर नीचे हो जाते हैं तो फिर न गोल्ड न इक्विटी मार्केट आपके लायक है। फिर आपको इन्वेस्टमेंट, जब आप पचपन हजार और पचास हजार का गोल्ड खरीद कर ऊपर नीचे नहीं होते और आपको ये लगता है कि नहीं आज नहीं तो कल, कल नहीं तो अगले साल आ, इस न मेरा भाव आएगा, बल्कि उसके ऊपर भी आएगा और मैं भाव आने पर भी नहीं बेचूँगा। वही थॉट प्रोसेस आईटीसी के शेयर होल्डर्स की होनी चाहिए। और एक चीज समझिए, कभी भी ये एक तरफा चाल नहीं है। जब इतने बड़े स्टॉक्स हैं तो ऊपर नीचे काफी होंगे, चलेगा, लंबा प्रोसेस है। जिन लोगों के पास आईटीसी है, जिन लोगों ने आईटीसी लिया है, वो ये मान कर चले, दिल में पूरा कॉन्फिडेंस रखे और दिमाग को चुस्त दुरुस्त रखें कि उन्होंने 24 कैरेट गोल्ड खरीदा है। कोई दिक्कत नहीं दीप, आप भी यही हैं, मैं भी यही हूं और हमारे सारे प्यारे दर्शक भी यही हैं। एक साल बाद मुलाकात करेंगे, देखते हैं आईटीसी कहाँ होता है, क्या कुछ डेवलपमेंट होते हैं, सब कुछ ठीक है। बाकी ये है, हम बहुत जिम्मेदारी से कह रहे हैं, हमने एकदम सेंसिबल रिपोर्टिंग की है और सोच समझ कर की है। आईटीसी का जो रिएक्शन है, ऑफिशियल रिएक्शन, वो हमने ऑलरेडी कल स्टोरी में इनकॉर्पोरेट करने के बाद ही की है। अब कई बार क्या होता है कि जब हम स्टोरी करते तो आ, लोगों का ध्यान उस वक्त टिप्पणी पर नहीं जाता, जब ऑफिशियली एक्सचेंजेस को वो बताते तो जाता है। तो वो तो जो आईटीसी ने कल एक्सचेंजेस को भेजा वो तो हम ऑलरेडी स्टोरी में इनकॉर्पोरेट करके ही चल रहे हैं, तो कोई चिंता की बात नहीं है। बिल्कुल आप आराम से निश्चिंत हो जाइए। अगर आपको सोना खरीद कर डर लगता है तो आईटीसी भी खरीद कर डर लगना चाहिए, और अगर सोना खरीद कर डर नहीं लगता तो आईटीसी खरीद कर भी बिल्कुल मत डरिए।